नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक हमारा है UNIT HYDROGRAPH. UNIT HYDROGRAPH अभी अपने पिछली क्लास में पढ़ा था। Run off depth, run off depth क्या होता है, कैसे निकलता है, area under hydrograph divide by catchment area. ठीक, अब UNIT HYDROGRAPH क्या होता है कि किसी भी स्टॉर्म के, के कारण अगर run off depth 1 centimetre है, किसी भी रन ऑफ के कारण अगर डेप्थ 1 सेंटी, किसी भी स्टॉर्म कारण run off depth 1 centimetre आ रही है, तो 1 सेंटीमीटर के अगर 1 सेंटीमीटर मतलब डेप्थ मतलब यूनिट, यूनिट आ रहा है, तो उसके करस्पॉन्डिंग जो हमारा HYDROGRAPH ड्रा होगा उसको हम बोलते हैं UNIT HYDROGRAPH. तो डेफिनेशन क्या हो जाएगी, मान लेते हैं, तो UNIT HYDROGRAPH क्या है, it is the D R H. D R H मतलब direct run off hydrograph, flood hydrograph नहीं है। It is D R H resulting from run off depth of 1 unit. 1 unit, unit आपकी क्या हो सकती है, 1 एम एम, 1 सेंटीमीटर या 1 इंच, इन सब में से कुछ भी हो सकता है, यूनिट रहे। क्या मतलब है इसका, मतलब direct run off hydrograph resulting from run off depth of 1 unit, मतलब 1 यूनिट रन ऑफ के लिए जो आपका कर्व प्लॉट होगा, जो HYDROGRAPH प्लॉट होगा, उसको हम बोलते हैं UNIT HYDROGRAPH. That is run off hydrograph plotted for 1 unit of run off depth is called UNIT HYDROGRAPH. ठीक, मतलब एक यूनिट रन ऑफ डेप्थ के लिए जो भी HYDROGRAPH प्लॉट होता है उसको हम बोलते हैं UNIT HYDROGRAPH. UNIT HYDROGRAPH पढ़ने से पहले उसके कुछ एजम्पशंस हैं, वहीं एजम्पशंस पे ही कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व होते हैं। तो पहला एजम्पशन है rainfall intensity is uniform throughout the area. इसका मतलब क्या है, जो आपकी रेनफॉल इंटेंसिटी है, अगर ये आपका कैचमेंट एरिया है तो इस कैचमेंट में कहीं भी बारिश हो रही है यह यूनिफॉर्म होनी चाहिए, इसकी इंटेंसिटी एक ही होनी चाहिए, इंटेंसिटी चेंज नहीं होनी चाहिए। ठीक, दूसरा है, दूसरा एजम्पशन है हमारा rainfall intensity is constant over time, that is same rate. मतलब पहला तो है कि लोकेशन कहीं इस कैचमेंट में जहाँ भी बारिश हो रही है वो एक सेम इंटेंसिटी से होनी। दूसरा है कि सेम रेट से भी होना चाहिए कि बारिश अगर 2 घंटे की बारिश हो रही है तो शुरुआत में जितनी बारिश हो रही है उसकी इंटेंसिटी सेम होनी चाहिए, 2 घंटे बाद भी सेम होना चाहिए, तो उसके बीच में भी सेम होना चाहिए। तो रेनफॉल इंटेंसिटी जो है कांस्टेंट होना चाहिए, यानी उसका रेट सेम होना चाहिए over the entire period of rainfall. तीसरा है rainfall start and end at the same time over entire catchment. ठीक, इसका मतलब क्या है कि जो अगर पूरे कैचमेंट में जब बारिश हो रही है तो एक साथ ही हर जगह बारिश शुरू होनी चाहिए, ये नहीं कि यहाँ बारिश कुछ और हो रही है, यहाँ पे थोड़ी देर बाद शुरू हो, यहाँ पे थोड़ी देर बाद शुरू हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। रेनफॉल इंटेंस जो भी है वो हर जगह एक साथ शुरू हो और एक साथ ही उसी समय बंद हो।
ठीक, एक साथ शुरू होना एक साथ बंद होना चाहिए। चौथा हमारा एजम्पशन है टाइम इनवेरिएंस। टाइम इनवेरिएंस क्या है, इसको हमको टाइम इनवेरिएंस एक कर्व से समझते हैं। मान लेते हैं कि टू आवर रेनफॉल का हमने एक UNIT HYDROGRAPH ड्रा किया। टू आवर रेनफॉल का UNIT HYDROGRAPH मतलब ये दो घंटे में कितने सेंटीमीटर रन ऑफ होना चाहिए, वन सेंटीमीटर। अगर इसका HYDROGRAPH प्लॉट कर रहे हैं तो कुछ इस तरीके का मान बन रहा है। फिर अगर मान टाइम इनवेरिएंस ये कहता है कि अगर दो घंटे का unit hydrograph one centimetre produce कर रहा है तो दूसरा HYDROGRAPH जो किसी भी लोकेशन या कहीं भी कैचमेंट में बारिश हो रही हो, जैसे मान लो सुबह दो घंटे में अगर एक सेंटीमीटर बारिश हुई है और उसका HYDROGRAPH ए है, अगर दोपहर में फिर दो घंटे दो घंटे और उसका वन सेंटीमीटर ही बारिश हो रही है तो उसका HYDROGRAPH भी इसी के जैसा सिमिलर सेम होना चाहिए, सेम होना चाहिए। लेकिन अब यहाँ पे हमने इसको अलग अलग इसको सेम एक ही जगह क्यों नहीं बनाया, क्योंकि ये आफ्टर टी टाइम्स हो रहा है। टी टाइम कुछ भी हो, जैसे सुबह बारिश हुई दो घंटे, जिसका रन ऑफ डेप्थ कितना है वन सेंटीमीटर, तो उसका HYDROGRAPH इस तरीके का है। दोपहर में टी आफ्टर टी टाइम दो घंटे बाद दो घंटे बारिश हुई, उसका भी रन ऑफ डेप्थ अगर वन सेंटीमीटर है तो आपका HYDROGRAPH तो सेम होगा इसी तरीके का, लेकिन आफ्टर टी टाइम प्लॉट होगा ये। ठीक, टाइम इनवेरिएंस समझ में आ गया। तीसरा है हमारा लीनियर वेरिएशन। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा पांचवा अजम्पशन है लीनियर वेरिएशन। लीनियर वेरिएशन को भी हम कर्व से ही समझते हैं। ठीक, लीनियर वेरिएशन ये कहता है सिंपल कि अगर दो घंटे का रन ऑफ हम HYDROGRAPH प्लॉट कर रहे हैं जिसका रन ऑफ वन सेंटीमीटर है तो आपका UNIT HYDROGRAPH हो जाएगा। ठीक, क्योंकि unit run off depth produce हो रहा है। तो दूसरा उसके आगे कह रहा है कि अगर चार घंटे की बारिश हो रही है तो उसका रन ऑफ कितना हो जाएगा, दो सेंटीमीटर। ठीक, समझिए इसको कैसे लीनियर वेरिएशन कैसे लग रहा है कि दो घंटे का HYDROGRAPH है जिसका अगर दो घंटे में HYDROGRAPH दो घंटे का UNIT HYDROGRAPH है उसकी रन ऑफ डेप्थ वन सेंटीमीटर है तो चार घंटे वाले की रन ऑफ डेप्थ हो जाएगी दो centimetre by the rule of linear variation. कैसे, अगर मान लेते हैं कि हमारा दो घंटे की ये बारिश है, ठीक, हमने कर्व ड्रॉ किया, दो घंटे का हमारा इस तरीके का HYDROGRAPH प्लॉट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट हम चार घंटे की अगर बात करें तो चार घंटे कुछ इस तरीके का हो जाएगा टोटल। ठीक, तो हम मान लेते हैं कि दो घंटे ये शुरुआत वाला का ऐसे बना और दो घंटे बाद फिर से इसका कैसे बन गया, यहाँ शुरू हुआ यहाँ तक इस वाले का बन गया, सेम सेम दोनों कर्व। ठीक, लेकिन ये आपका क्या है, ये तो दो आवर का UNIT HYDROGRAPH है, ये भी दो आवर का UNIT HYDROGRAPH है जो कि लैग कर रहा है इस वाले से। अगर हमको इसका डीआरएच बनाना है, डीआरएच मतलब चार घंटे का डायरेक्ट रन ऑफ HYDROGRAPH, तो इसका ये अगर एक सेंटीमीटर प्रोड्यूस कर रहा था तो डीआरएच आपका इसका डबल हो जाएगा टू सेंटीमीटर। यही चीज़ आपकी कहती है लीनियर वेरिएशन।
फिर से समझते हैं इसको इस तरह। यहाँ पे कह रहा है कि दो घंटे का अगर एक सेंटीमीटर रन ऑफ है तो टू आवर UNIT HYDROGRAPH हो जाएगा। दूसरा है कि दो घंटे का दो सेंटीमीटर रन ऑफ है, दो सेंटीमीटर होते ही क्या हो जाएगा, एक डी आर एच हो जाएगा, डायरेक्ट रन ऑफ HYDROGRAPH। तो यहाँ पे देखिए अगर हम एक कर्व प्लॉट करते हैं, ठीक, दो घंटे का UNIT HYDROGRAPH तो इस तरीके का प्लॉट हो रहा है। अब इसका कितना है, वन सेंटीमीटर रन ऑफ है, ठीक। अब अगर हम मान लेते हैं कि दो इसका कर्व प्लॉट करें, दो घंटे का दो सेंटीमीटर का, तो कुछ इस तरीके का होगा जो कि इसका जस्ट डबल होगा, ठीक। तो इससे हम two times of ordinate of two hour and two hour UNIT HYDROGRAPH, ठीक। तो इसका एक फार्मूला हम डेवलप कर सकते हैं, ordinate of two hour two centimetre D R H, मतलब दो घंटे दो सेंटीमीटर रन ऑफ का डी आर एच का जो ऑर्डिनेट है वो किसके बराबर होगा, two times of ordinate of two hour unit hydrograph, ठीक। UNIT HYDROGRAPH मतलब one centimetre run off the. Similarly अगर हमको मान लो ordinate of two hour five centimetre D R H का बनाना, डायरेक्ट रन ऑफ कितना होना होगा, तो किसके बराबर होगा, five times of ordinate of two hour unit hydrograph. ध्यान देना है यहाँ पे टू आवर UNIT HYDROGRAPH, ठीक। तो जनरल फार्मूला हम डेवलप कर लेंगे, क्या हो जाएगा, ordinate of D hour x centimetre D R H direct run off hydrograph is equal to x times of ordinate of D hour unit hydrograph. इसका मतलब कोई भी हम ऑर्डिनेट डी आर एच को हम, तो जनरल फार्मूला हमारा क्या हो जाएगा कि कोई भी ऑर्डिनेट डी आवर का है और एक सेंटीमीटर रन ऑफ के लिए हम बना रहे हैं डायरेक्ट रन ऑफ HYDROGRAPH, तो उसका ऑर्डिनेट जो होगा वो उसी टाइम ड्यूरेशन के लिए UNIT HYDROGRAPH का एक्स टाइम होगा। एक्स टाइम मतलब जितने सेंटीमीटर आपको बारिश हुई हो। आगे हम एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन इस पे लेते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है the drainage area of watershed is fifty kilometre square, मतलब कैचमेंट एरिया दे दिया fifty kilometre square and phi index is zero point five centimetre per hour, base flow at outlet is ten metre cube per second, one hour unit hydrograph of watershed is triangular in shape. कह रहा है फाई इंडेक्स दिया है point five centimetre per hour, base flow at outlet is ten metre cube per second. आगे दिया क्वेश्चन में one hour unit hydrograph of watershed is triangular in shape. कह रहा है कि एक घंटे वाला UNIT HYDROGRAPH जो है कैचमेंट के लिए किस कैसा शेप है उसका, triangular with time base of fifteen hour, time base पंद्रह घंटे का, and peak ordinate occur at मतलब पाँच अकर एट फाइव आवर्स। कह रहा है पीक ऑर्डिनेट कितने देर बाद है, फाइव आवर्स बाद। Find peak hour of peak ordinate of unit hydrograph. Question अगर हम कर्व ड्रॉ कर लीजिए, कितने देर का बेस फ्लो दिया हुआ है यहाँ पे, पंद्रह घंटे का दिया हुआ है बेस टाइम पंद्रह घंटे, पीक कितने देर बाद आ रहा है, पाँच घंटे बाद। तो पूछ रहा है कि एक पीक, पीक कितना होगा।
ठीक, अभी आपने पढ़ा, एक फार्मूला पढ़ा था, run off depth equal to zero point three six area of hydrograph divide by catchment area. यहाँ पे हमको UNIT HYDROGRAPH ऑलरेडी पता है, तो UNIT HYDROGRAPH के लिए कितना हो जाएगा, वन सेंटीमीटर। वन सेंटीमीटर लेके पॉइंट थ्री सिक्स फार्मूले में होता है, divide by half of base A fifteen A height Q P divide by fifty kilometre square आपका एरिया। यहाँ से आप क्यू पी निकाल लेंगे। ठीक, क्यू पी आपका पीक डिस्चार्ज, तो क्यू पी यहाँ से आ जाएगा, कितना हो जाएगा पीक डिस्चार्ज। इसी क्वेश्चन में आगे क्वेश्चन दिया हुआ है second part, for a storm of 5.5 centimetre and duration 1 hour the peak coordinate of hydrograph. कह रहा है कि अगर कोई स्टॉर्म रेनफॉल हो रही है पाँच, पाँच, फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की और एक घंटे तक उसका ड्यूरेशन है, तो HYDROGRAPH का पीक कोऑर्डिनेट कितना हो गया। ठीक, क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, रेनफॉल कितना हो रहा है 5.5 सेंटीमीटर, कितने देर, एक घंटे तक। फाइव इंडेक्स दिया हुआ है point five centimetre per hour. Phi index इसलिए दिया हुआ है ताकि हम इन्फिल्ट्रेशन निकाल पाए। आपको पता है infiltration equal to phi into T, पिछले क्लास में हमने बताया है। तो five point five into time एक घंटा, तो यहाँ से इन्फिल्ट्रेशन हो गया पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो आप रन ऑफ निकाल लीजिए, रन ऑफ कितना हो जाएगा, rainfall minus infiltration, five point five minus zero point five, कितना आ जाएगा रन ऑफ फाइव सेंटीमीटर। तो peak of direct run off hydrograph equal to peak of unit hydrograph into X. ठीक, तो पीक कितना आया था अभी आपने पिछले न्यूमेरिकल में निकाला, पीक कितना आया था UNIT HYDROGRAPH का 18.52, तो यहाँ से 18 point unit graph, unit hydrograph का पीक 18.52, और कितने एक्स मतलब कितने सेंटीमीटर यहाँ पर रन ऑफ हो रहा है, 5 सेंटीमीटर के लिए कितना हो जाएगा 92.6 मीटर क्यूब पर सेकंड। ए पीक ऑफ कितना आ गया D R H, direct a peak है डायरेक्ट रन ऑफ HYDROGRAPH, लेकिन क्वेश्चन में आपका कहीं भी नहीं बोला है कि पीक आपको किसका चाहिए। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन है तो आप पीक हमेशा किसका निकालेंगे, फ्लड HYDROGRAPH का। आप पीक हमेशा फ्लड HYDROGRAPH के लिए निकालेंगे। तो हमको पता है peak of flood hydrograph equal to peak of D R H plus base flow. तो पीक ऑफ डी आर एच कितना है 92.6 प्लस 10, यहाँ से आ जाएगा 102.6 मीटर क्यूब पर सेकेंड। ये आपका पीक ऑफ फ्लड HYDROGRAPH हो जाएगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन और देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है a unit hydrograph for a watershed is triangular in shape. कह रहा है UNIT HYDROGRAPH है किसी भी वाटर शेड के लिए ट्रायंगुलर शेप का है, with base period 20 hour, base period दिया 20 hour, the area of is 500 hectare, what is the peak discharge in metre cube per hour. तो पता है आपको यूनिट अगर UNIT HYDROGRAPH बोल रहा है तो रन ऑफ डेप्थ कितनी हो जाएगी 1 centimetre. Formula 0.36 multiplied by area of hydrograph multiplied by divide by area of catchment. तो area of hydrograph half of base into height, height आपको पूछ रहा है क्यूपी, ये हमने क्यूपी मान ली, हाइट डिवाइड बाय एरिया कर लीजिए, एरिया ऑफ कैचमेंट। तो क्यूपी आएगा किसमें आएगा ये मीटर क्यूब पर सेकंड। इसको हम फर्दर आगे मीटर क्यूब पर आवर में यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम UNIT HYDROGRAPH के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।